Hello everyone, welcome to another Indian Express analysis video. आज की हम वीडियो में बात करेंगे आज के अखबार में क्या खबरें आपके लिए इम्पोर्टेंट आई हैं और क्या खबरें आपको इस अखबार में बेसिकली पढ़नी चाहिए। चलिए, एक Disclaimer है छोटा सा कि ये अखबार को देखने का नज़रिया हर किसी का अलग-अलग होता है। मैं इसमें जो article को आपके लिए रेलेवेंट बता रहा हूँ वो सिर्फ और सिर्फ UPSC examination, civil services examination के पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूँ। अगर मैं किसी article को पढ़ने के लिए मना करता हूँ या हाँ करता हूँ तो इसका जो पीछे कंटेक्स्ट है वो ये है कि ये तैयारी के पर्पज़ से इम्पोर्टेंट नहीं है। इसके अलावा ये बहुत ही अच्छा अखबार है, हर किसी के पढ़ने का नज़रिया अलग होता है। तो हम जो भी इस वीडियो में देखेंगे आगे, ये टोटली UPSC examination के पर्सपेक्टिव से बात करेंगे। ठीक है, thank you for giving your precious time. शुरू करते हैं हम एक और बार नई वीडियो। पुरानी वीडियोस आप देख ही चुके होंगे। इन वीडियो सीरीज़ का जो मेन ऑब्जेक्टिव है ये आप लोग भी जानते हैं कि सिर्फ एक एनालिसिस देना है। अखबार आप खुद ही पढ़िए। इस वीडियो के माध्यम से आप जो अखबार पढ़ने का समय है आपका, जो अक्सर बहुत घंटों घंटों चला जाता है, वो कम करना है। ठीक है, चलिए, फ्रंट पेज में ऐसा कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है, मगर इसमें एक article जो बहुत अच्छा लगा मेरे को कि महिला, इस देश की महिला रेसलिंग जैसे स्पोर्ट्स में लीड करना चाहती है। अनीता शेरॉन जी, जो एक विटनेस भी थी बृजभूषण शरण सिंह जी के खिलाफ, डब्ल्यू एफ आई के जो प्रेसिडेंट है, हाल ही में जो घटनाक्रम हुआ था उसमें उन्होंने प्रेसिडेंट बनने के लिए अपना नामांकन दिया है, नॉमिनेशन। ठीक है, इस पूरे article में जो की पॉइंट्स निकल के आ रहे हैं मैं सिर्फ उन्हीं पे बात करूंगा, to be short and to be precise. पहला कि ये बहुत, अगर ये हो जाती हैं तो बहुत बड़ी बात होगी कि इस ऑल मेल अखाड़ास, जो मेल डोमिनेटेड स्पोर्ट है, ये मेल डोमिनेटेड है, अखाड़े हो गए आपके या फिर जो लोग इसे लीड करते हैं, इसमें एक महिला, एक वुमन लीड करेगी।
इश्यूज कंसर्न या the topics which we are dealing here are gender equality, women empowerment, changing role of women in society, women, women and society. इसके अलावा बाकी जो भी पॉलिटिकल एस्पेक्ट है वो उसमें मैं नहीं जाऊंगा, so let's not waste time on that. ठीक है, आगे आते हैं। इसमें ऐसा कुछ खास लगा नहीं मेरे को, तो we will just skip to the main thing. ये खबर एक आईएएस ऑफिसर को लेके आई थी, कैसे इन्होंने एक हेरिटेज जगह को अपने रहने के आवास बनाने के लिए कन्वर्ट करवाया, जिसको लेकर इनको सस्पेंड भी कर दिया गया है माननीय राष्ट्रपति जी द्वारा भी। सीनियर, सीनियर ऑफिसर्स ऐसा काम करेंगे तो क्या होगा? चाहते तो इस, देखिए कितना पुराना, 1418, इतना पुराना पठान काल का महल, इसको अपने रहने का आवास बनाने का इन्हें मन कर साहब को। ये, ये article इसमें मैं ज़्यादा वो नहीं जाऊंगा, ये हिस्ट्री से ज़्यादा ये आपका जीएस पेपर 4 को कवर कर रहा है, एथि-, एथिक्स को कवर कर रहा है, ethics in, ethics in public services को कवर कर रहा है, एथिक्स इन पब्लिक सर्विसेज। बाकी इसका डिस्कशन डिटेल में ये हमने क्लासेस में करा है, ठीक है। तो जीएस 4 का टॉपिक है कि क्या अधिकारी को एथिकली ये करना सही था या नहीं था। इसको मैं यहीं पर एंड करूँगा। डिस्कशन डिटेल में हम क्लास में कर लेते हैं तो वही बेटर रहेगा। ये लगातार पुरानी वीडियो से मैं आपको, अ, बताया हुआ हूँ कि कैसे C A Q M commission for air quality management और G R A P grade response action plan ज़रूरी है। इसके अलावा अब जो भी आ रहा है ये सिर्फ कमेंट्री है, तो इसे डेली बेसिस पे इग्नोर करो, ठीक है। नीचे आ जाएंगे। ये एक बहुत अच्छी न्यूज़ है। न्यूज़ में अच्छी बात क्या है, जापान में टूरिज़्म को बढ़ाने के लिए फिर से पता स्टेशंस में क्या करा है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी एआई की मदद से ट्रांसलेशन सॉफ्टवेयर्स लगाए गए हैं। अगर मान लीजिए आपको किसी को ये पूछना है कि क्या आप मेरे को how hello do you have a Suica card to buy, ठीक है, ये कुछ पूछ रहा है। तो अब ये तो बंदा जापान का है, इसे इसे क्या आता है? इसे जापानीज़ आती है। तो ये ट्रांसलेट ऑटोमेटिक्स कंप्यूटर कर देगा कि बोलना क्या चाह रहा है। फिर जो ये बोलेगा, यहाँ पे आ जाएगा। देखो, बेसिकली ये रियल टाइम ट्रांसलेशन सॉफ्टवेयर है। ये ग्लोबल टूरिज़्म के लिए अच्छा है, ठीक है। हम इसको, हम इम्प्लीमेंट कैसे कर सकते हैं? हम इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं कि हम अपने टूरिज़्म सेंटर्स जो हमारे हैं, जो सिटीज़ हैं, वहाँ पे हम स्टेशंस में या टूरिस्ट सर्विस पॉइंट में ऐसे सॉफ्टवेयर्स को इंस्टॉल करवाएँ कि कोई भी टूरिस्ट अगर कोई हेल्प जानना चाहे, जैसे मान लीजिए कि कई बार क्या होता है कि उनको नहीं पता होता है कि कहाँ जाना है, कौन सी जगह अच्छी है, कौन सी जगह ख़राब है, या फिर या फिर जो भी सर्विस प्रोवाइडर डील कर रहा है उनसे, टैक्सी ड्राइवर हो या कोई भी हो, क्या बोलना चाह रहा है। ऐसे टूरिस्ट सर्विस पॉइंट में अगर हम सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करवा देंगे जो कि रियल टाइम ट्रांसलेशन करेंगे। The device is developed by printing company Toppan called Voice Biz lets customer speak to station attendant over microphone while the semi transparent screen between them spells out their words in Japanese and one of the 11 other languages. तो हमारे हमको टूरिज़्म में बढ़ावा मिलेगा और कहीं ना कहीं टूरिस्ट भी इस चीज़ को पसंद करेंगे। आगे आते हैं। यहाँ पे जो और आर्टिकल्स आए हुए हैं, Indian economy is better placed than others but pain points persist. ये सब कमेंट्री में मैं नहीं जाता हूँ कभी भी, मेरे को पसंद नहीं है क्योंकि ये आती रहती है, तो इग्नोर करिए प्लीज़। टेलर को एक बड़ा अच्छा ये पॉइंट आया है। अगर आप जानते हैं कि एक बहुत फेमस सिंगर है, जानते ही होंगे, सिंगर है यूएस की, टेलर स्विफ्ट नाम है इनका, टेलर स्विफ्ट, जिन्होंने इस समय कमाई का तो रिकॉर्ड ही तोड़ दिया है। सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली जीवित सिंगर या एक एंटरटेनर है ये। इनका असल में क्या चल रहा है अभी, एराज टूर चल रहा है। ये टूर करते हैं ना सिंगर्स बड़े बड़े, ये टूर करते हैं, इनके कॉन्सर्ट्स होते हैं, ठीक है। ये यहाँ पे खड़े होके गाना गाते हैं, यहाँ बहुत सारे फैंस होते हैं, ठीक है, स्टेडियम होता है बड़ा बड़ा। ये सिंगर जो टेलर स्विफ्ट है, इनके बारे में ये अभी साइंटिस्ट ने भी और ये प्रॉपर जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट्स हैं उन्होंने एक छोटा सा जारी करा रिपोर्ट, उसमें ये कहा कि इनके कॉन्सर्ट में जब जनता ये कूदती है ना, जब बड़ा, बड़ा म्यूजिक का आता है हाइट या कोई बीट आता है तो लोग कूदते हैं, गाते गाते एंजॉय कर रहे होते हैं, तो उस जगह पे सेस्मिक एक्टिविटी देखी गई, सेस्मिक एक्टिविटी देखी गई।
मतलब अगर एक जगह पे इतने सारे लोग इकट्ठा हो जाएँ और वो कूदना शुरू कर दें, जो कि बहुत सारे होते हैं, इनके तो कई लाखों लोग आते हैं। क्रिकेट की जितनी भीड़ होती है उससे ज़्यादा भीड़ इनके इसमें कॉन्सर्ट में आ रही है। तो ये उस एरिया में अर्थक्वेक की वेव महसूस की गई, सेस्मिक एक्टिविटी महसूस की गई, सेस्मिक एक्टिविटी, ठीक है। टेलर क्वेक कह रहे हैं। 2.3, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है 2.3 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक महसूस किया गया था। The last time fans manage to cause the earth to move this much as well also in Seattle. ठीक है, कितना बड़ी बात है ये, पढ़ लीजिएगा, ऐसा कुछ खास नहीं है, मगर ये कहीं ना कहीं ह्यूमंस भी अर्थक्वेक को ऐसे कूद कूद के ला सकते हैं। अभी ये देखो यूरेनियम का आगे आने वाला है article. ये बेसिकली इसरो का एक डेब्रीज था पी एस एल वी रॉकेट का, वो आके ऑस्ट्रेलिया में गिरा, इसको लेके ये article दिया हुआ है। ये इसरो का यहाँ पे वही सब लिखा हुआ है, इसरो का गिरा था नीचे आके। अब मुझे इसमें मुद्दे की बात यह है कि पहली चीज़ क्या है, पहली चीज़ यहाँ पे जो अप-, अपन लोग के सामने आ रही है ये है स्पेस डेब्रीज की। स्पेस, मैं इस पे आऊँगा, स्पेस, स्पेस जंक कहिए, स्पेस वेस्ट कहिए, स्पेस में घूमने वाली स्पेस डेब्रीज कहिए। हम जितना भी रॉकेट वगैरह लॉन्च कर रहे हैं ऊपर, जो वो यूज नहीं होता या फिर एक काल अवधि के बाद जब वो बेकार हो जाता है, चाहे वो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के पार्ट्स हो गए, तो वो आसमान में घूमते रहते हैं, कुछ ऑर्बिट के अंडर आ जाते हैं, फिर वो अर्थ में एंटर कर देते हैं और ऐसे आके धरती पे गिर जाते हैं, जैसा हमारा ये महाशय गिरे हुए हैं। अब इसको लेकर ही कहा गया है, तमाम बातें लिखी हुई हैं, मुद्दे पे आएँगे कि आज तक जितने गिरे हैं ये बेसिकली दूर ही गिरे हैं मानव सभ्यता से। फिर भी इसको लेकर कई प्रावधान दे रखे हैं। प्रावधान क्या दे रखे हैं, एक कन्वेंशन होता है, एक कन्वेंशन होता है, एक इंटरनेशनल लाइबिलिटी होती है। Convention on international liability for damage caused by space objects. अगर किसी भी देश के द्वारा, अगर मान लीजिए चाहे वो जैक्सा हो, चाहे वो इसरो हो, चाहे वो नासा हो, अगर इन कोई भी एक्स वाई जेड हो, चाहे वो यूरोपियन स्पेस एजेंसी हो, ई एस ए हो, ई सॉरी ई एस ए हो, कोई भी स्पेस एजेंसी अगर कोई भी चीज़ अपना रॉकेट हो गया, सैटेलाइट हो गया, आसमान में लॉन्च कर रही है, स्पेस में लॉन्च कर रही है, उस टाइम से लेकर जब तक वो है, अगर उसे गिरने से किसी भी प्रकार का मानव नुकसान होता है या किसी भी प्रकार का प्रॉपर्टी को नुकसान होता है, तो इसकी लायबिलिटी पूरी तरीके से उस संस्थान की होगी। ये कन्वेंशन में बात लिखी गई है, लायबिलिटी फॉर डैमेज। कितना बढ़िया है, आप जिम्मेदार हैं कितनी बार गिरा है? कई बार गिरा है। इस article में मेंशन है कि ऐसा सन 2021 में गिरा था इंडियन ओशन में, सन 2021 में गिरा था इंडियन ओशन में। यहाँ देखो ये लिखा हुआ है, चाइनीज़ रॉकेट गिरा था, ठीक है। 1979 में गिरा था एक बार। कब गिरा था? 1979 में गिरा था। क्या इस कन्वेंशन के अंतर्गत, क्या इस कन्वेंशन के अंतर्गत किसी पे आज तक जुर्माना लगाया गया है? तो हाँ, लगाया गया है, यहाँ मेंशन है। 1973 में कनाडा में सोवियत यूनियन का एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस वाला सैटेलाइट का पार्ट गिरा था, satellite with radioactive substance. गिरी तो थी ये उस जगह पे जहाँ पे कोई रहता नहीं था, मगर फिर भी सोवियत यूनियन को तीन मिलियन डॉलर कैनेडियन डॉलर देने पड़े थे। क्यों? क्योंकि पहली बात, इससे किसी को नुकसान हो सकता था, जानवर मर सकता था, वन फॉरेस्ट को नुकसान हो सकता था, ठीक है, फॉरेस्ट को नुकसान हो सकता था, एनिमल को हो सकता था। अगर पानी में भी गिर रहा है तो मैरीन, मैरीन वाइल्ड लाइफ को नुकसान हो सकता है, इसलिए कंपनसेशन लिया। अब जो गिरा है ये, ये रेडियो एक्टिव सब्सटेंस था, तो इसको हटाने का खर्चा भी तो आएगा। इसकी, इसकी, इसकी जांच की गई, सैम्पलिंग की गई, इसको हटाया जाएगा यहाँ से ताकि ये पर्यावरण में कोई एक्टिविटी ना कर दे रेडियो एक्टिव वाली। तो इसलिए जुर्माना हाँ लगाया गया है, सोवियत यूनियन ने दिया है, सोवियत यूनियन ने दिया है। चलिए आगे आते हैं। ये article बेसिकली नाइजीरिया में चल रहे कूप को लेकर है। इस article में मेंशन किया गया है आपका कैसे फ्रांस, यूएस और तमाम देशों के आर्मी यहाँ मौजूद है। फ्रांस की लगभग 1500 ट्रूप यहाँ मौजूद हैं, यूएस के 1100 ट्रूप मौजूद हैं, इटली के भी 300 ट्रूप मौजूद हैं। यहाँ पे फ्रेंच कॉलोनी थी ना नाइजीरिया पहले आपकी, इसलिए यहाँ फ्रांस की आर्मी मौजूद है। मगर अब जो मिलिट्री कूप हुआ है वो इन सबको भगाने के प्रयास में है। बोला भाई नाइजीरिया से आप जाओ, यहाँ पे आपसे राजनीति कर रहे हो, रोटियाँ सेक रहे हो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स करके हमारे साथ, ठीक है। रशिया का वैगनर ग्रुप भी है, अगर आपको ध्यान हो, ये वैगनर ग्रुप का जिक्र कहाँ पे आया था? वैगनर ग्रुप का जिक्र आपका अभी रशिया में जो कूप होने जा रहा था, ये जो इसके लीडर हैं, ये रशिया में वैगनार ग्रुप एक प्राइवेट मिलिट्री टाइप चीज़ है, जो कि यूएस और रशिया में कॉन्सेप्ट बहुत पुराना है प्राइवेट मिलिट्री टाइप चीज़ों का। तो ग्रुप होते हैं ये, पूरे आर्म्ड होते हैं, सब ट्रेनिंग इनको होती है, कुछ तो एक्स आर्मी वाले ही होते हैं। तो कूप हालांकि हुआ नहीं था, कुछ टर्म्स हो गए थे रशिया में, उन टर्म्स के अंतर्गत कूप रोक दिया गया था, मगर ये प्रॉपरली एक ज़माने में जो आदमी रशिया में पुतिन सर जो वहाँ पर पुतिन है, रशिया के चीफ हेड हैं, उनको उनका लेफ्ट हैंड माना जाता था, राइट हैंड माना जाता था, आज वह कूप कर रहा था। यहाँ पे जिक्र उसी ग्रुप का हो रहा है। ग्रुप क्या हो रहा है कि ये भी यहाँ मौजूद है, ठीक है, इनका टेलीग्राम चैनल भी है। सोचिए अपन लोगों का करंट अफेयर का टेलीग्राम चैनल होता है, कोचिंगों का टेलीग्राम चैनल होता है, इन लोग का भी टेलीग्राम चैनल होता है। ये लोग क्या बोलते होंगे, join us on Telegram channel. चलिए जोक्स अपार्ट, तो ये पढ़ लीजिएगा, कुछ इसे ट्रूप्स ट्रूप्स का ही कहा गया है। US embassy in Niamey is the Pentagon State Department has provided Niger more than 500 million equipment and training in 2012। एक तो यूएस पता नहीं क्यों जहाँ जहाँ पे भी ट्रेनिंग और असलहा प्रोवाइड करा के करा देती है, वहाँ वहाँ पे कहीं ना कहीं प्रॉब्लम देखने को मिलती है। चलिए नो कमेंट्स ऑन दैट। ये यूरेनियम को लेकर नाइजीरिया बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नाइजीरिया ने अभी फ्रांस को यूरेनियम देने से भी मना कर दिया है, जो मेन मुद्दा अब आ रहा है। पहली बात तो फ्रांस की, फ्रांस को लेकर नाइजीरिया के जो ये मिलिट्री है ये नाराज़ भी बहुत है, जो कूप कर रही है, और उन्होंने फ्रांस को यूरेनियम देने से मना कर दिया है। और यूरेनियम देने से मना कर दिया कि नाइजीरिया बहुत बड़ा प्रोड्यूसर्स में गिनती होती है इसकी। ऑस्ट्रेलिया, कजाकिस्तान, कनाडा, रशिया के बाद नाइजीरिया के जिक्र आ रहा है, ठीक है। यूरेनियम यहाँ से तभी फ्रांस यहाँ पे मिलिट्री भी लगाई हुई है अपनी, ठीक है। बहुत सारे इंटरेस्ट मौजूद होते हैं एक क्षेत्र में। तो यूरेनियम को लेके आपको डेटा अगर चाहिए होगा तो ये डेटा है, ये वर्ल्ड न्यूक्लियर एसोसिएशन का डेटा है, तो ये जेन्युइन डेटा है आपके सामने। यूरेनियम में वर्ल्ड नंबर ऑस्ट्रेलिया वन है, कजाकिस्तान, ये डेटा इंपॉर्टेंट है, चाहे स्टेट पीसेस की तैयारी कर रहे हो या कोई भी कर रहे हो, ये चार याद कर लो। पहली बात तो top uranium producing countries Australia, Kazakhstan, Kaza ऐसे कर लो, काजाक, कैना, रशिया। ठीक है, थोड़ा राइमिंग कहना कजाक ऐसे कर शॉर्ट में कर दो जल्दी याद हो जाता है। ठीक है, ऐसे याद कर लो। अब ये आप बताओगे कि इंडिया की यूरेनियम में रैंकिंग कहाँ पे आती है, ये आप बताओगे। ठीक है, आगे आ जाओ। यही रीजन को सहेल रीजन भी कहा जाता है। ये सहेल रीजन, यहाँ पे इस्लामिक एक्सट्रीमिज्म बहुत मौजूद है, इसलिए इस रीजन को सहेल रीजन कहा जाता है। Mauritania, Mali, Nigeria, Chad, Sudan और नाइजीरिया को मिला के। नाइजीरिया अलग है, नाइजर अलग जगह है। ठीक है, तो ये सहेल रीजन अगर आपको अभी न्यूज़ में ज़्यादा सुनने में आएगा अफ्रीका को लेकर सहेल रीजन, सहेल रीजन, तो ये यहाँ पे इस्लामिक एक्सट्रीमिज्म को लेकर नाम इसका आता है। इसके अलावा अभी आपके जानने के लिए कोई ज़रूरत नहीं है। अगर मैं इस पूरे अखबार को ही लेके बैठ जाऊंगा और आपको कराता रहूँगा तो इसमें हर article कोई ना कोई जीएस पेपर में आके रेलेवेंट बैठेगा। कोई जीएस फोर होगा, कोई जीएस पेपर टू होगा, कोई जीएस वन होगा, कोई थ्री होगा। देखिए UPSC का सिलेबस का मतलब ही है कि पूरा देश, पूरी दुनिया। तो इस ऐसे तो अखबार पढ़ना कभी ख़त्म ही नहीं होगा। आप छः क्या, आप आठ घंटे लेके अखबार बैठे रहना, आप नौ घंटे अखबार लेके बैठे रहना, आप अखबार कभी ख़त्म कर ही नहीं पाओगे। जो टॉपिक मैगजीन वगैरह में कवर होने ही वाले हैं उन्हें वहाँ कवर होने दो। अखबार पढ़ो, इम्पोर्टेंट लगे उन्हें कवर करो और फिर अखबार बंद कर दो। अखबार इम्पोर्टेंट है, बहुत इम्पोर्टेंट है। हर किसी का अपना पर्सपेक्टिव होता है, मेरा ये पर्सपेक्टिव है। क्योंकि स्टूडेंट्स अखबार पढ़ने में ढाई तीन घंटा लगा दे रहे हैं और पढ़ कुछ नहीं पा रहे हैं। अखबार घर में डेली आ रहा है मगर अब उठाने का मन नहीं करता है। स्टूडेंट्स कहते हैं ऐसा कि सर अखबार लगा दिया है, अखबार घर में डेली आ भी रहा है मगर अब पढ़ने का मन नहीं करता है। क्योंकि अपन word by word, article by article लेके बैठ जाते हैं। बहुत से कोचिंग इंस्टीट्यूट, बहुत से यूट्यूब चैनल पे क्या हो रहा है कि वो भी वर्ड बाय वर्ड पूरा अखबार कराए जा रहे हैं। तीन तीन घंटे की वीडियो बन रही है, एक एक घंटे की वीडियो बन रही है, काम का निकल रहा है पंद्रह मिनट का नहीं। वीडियो देखने का याद रहेगा आपको एक मिनट का नहीं। इंटर्न क्या हो रहा है कि बच्चा फिर वीडियो देखना ही बंद कर देता है, या फिर अखबार, या फिर जो अखबार पढ़ा है newspaper उसे पढ़ना ही बंद कर देता है। इसलिए जो रेलेवेंस लगेगा अखबार से उतना ही पढ़िए, बाकी सब मैगजीन में कवर हो जाएगा। इसमें इतनी इंपॉर्टेंट था, आज के लिए इतना ही रखते हैं। बाकी खबरें अगर आपको अच्छी लग रही बिल्कुल पढ़िए, ठीक है। मेरे हिसाब से जो भी इंपॉर्टेंट लगा मैंने आपको बता दिया है, ठीक है।
ये जो भी स्पोर्ट्स की न्यूज़ आती है ये सब मैक्स अच्छी है। किशोर जेना जी के बारे में आ रही है, वॉलीबॉल को लेकर, स्पोर्ट्स को लेकर, ये सब मैगजीन में कवर हो जाता है। इसके लिए आपको पूरा article पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बाकी अखबार बहुत अच्छा है। अखबार मैं फिर से रिपीट करूँगा जो मैंने पहले कहा था, अखबार को पढ़ने का हर किसी का नज़रिया होता है। अभी के लिए समय आपके पास कम है, आपको जीएस प्रीलिम्स की पढ़ाई करनी होती है, जीएस मेंस की पढ़ाई करनी होती है, तो आप अपना समय जितना यूटिलाइज़ करो, बचा के एक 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 स्ट्रैटेजी के साथ इस्तेमाल करो, उतना बढ़िया रहेगा। ठीक है। अब देखो ये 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 देखो कितना बढ़िया आया है ये। अब इसमें आप अप्लाई करो, वो आपके ऊपर है, एलिजिबिलिटी है, मगर आप इसी बहाने क्या करना है ना, आज आप ब्रह्मोस के बारे में पढ़ना कि ब्रह्मोस के बारे में क्या है, ब्रह्मोस टेक्नोलॉजी क्या है इसमें। ठीक है, चलिए कोई इशू नहीं है, आज के लिए इतनी इंपॉर्टेंट रख रहे हैं हम। बाकी अगर आपको पसंद आ रहा हो वीडियो, अच्छा लग रहा हो तो आप वीडियो को लाइक करिएगा और अपने साथियों में शेयर करिए। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।